इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
GeneVac-B Adult Vaccine का उपयोग हेपेटाइटिस बी वायरस द्वारा संक्रमण से बचाने के लिए किया जाता है। हेपेटाइटिस बी एक वायरस के कारण लीवर का संक्रमण है। यह एक मां से उसके नवजात शिशु में नशीली दवाओं के उपयोग के दौरान सुई और अन्य उपकरण साझा करने, संक्रमित व्यक्ति के साथ यौन संबंध बनाने, टैटू या शरीर में छेद करने और दूषित टूथब्रश या रेजर साझा करने से फैल सकता है। हेपेटाइटिस बी गंभीर हो सकता है, लेकिन यह हमेशा स्पष्ट लक्षण पैदा नहीं करता है। GeneVac-B Adult Vaccine जोखिम के संपर्क में आने के बाद जितनी जल्दी हो सके मांसपेशियों में एक इंजेक्शन द्वारा दिया जाता है और संक्रमण को रोकने में मदद करेगा। यह सभी शिशुओं और 18 वर्ष तक के बच्चों और उच्च जोखिम वाले समूहों में वयस्कों के लिए अनुशंसित है। यदि आपको पहले से ही हेपेटाइटिस बी है तो यह दवा काम नहीं करती है। आपका डॉक्टर या नर्स आपको यह दवा देंगे। कृपया स्वयं प्रशासन न करें। GeneVac-B Adult Vaccine एक वैक्सीन है जो एक हल्के संक्रमण की शुरुआत करके इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है। इस प्रकार का संक्रमण बीमारी का कारण नहीं बनता है, लेकिन भविष्य में होने वाले किसी भी संक्रमण से बचाने के लिए एंटीबॉडी यानी कि प्रोटीन का उत्पादन करने के लिए शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को उत्तेजित करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।